नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल target TET one पे। मैं हूं अमृता और आज इस टॉपिक पे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है bacteria. bacteria के अंतर्गत पार्ट वन में हमने डिस्कस किया था साइज और स्ट्रक्चर ऑफ अ bacteria, और पार्ट टू में हमने बात करी थी रिप्रोडक्शन ऑफ अ bacteria और ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव के बीच में क्या बेसिक डिफरेंस होते हैं और क्या स्पेसिफिक डिफरेंस होते हैं उनके बारे उनके बारे में हमने वहाँ पे बात की थी। और आज है पार्ट थ्री और पार्ट थ्री में हम आज डिस्कस करेंगे importance and life cycle of a bacteria. तो गाइज़, अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखी है तो प्लीज़ देख लीजिएगा, क्योंकि वो भी आपके सिलेबस का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा है। और अगर आप हमारे द्वारा दिए गए वीडियोस का पीडीएफ चाहते हैं तो आप ज़रूर हमारे telegram channel के साथ में जुड़ें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और टेलीग्राम अगर आपने पहले यूज़ नहीं किया है तो आपको ये करना है कि सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाइएगा और प्ले स्टोर में जाकर आपको वहाँ पे सबसे पहले इंस्टॉल करनी है टेलीग्राम। टेलीग्राम जब आप लिखेंगे तो एक स्काई ब्लू फिरोजी कलर का एक आइकॉन आएगा जिस पे एरो का निशान बना होगा, तो उसे अगर आप इंस्टॉल करिएगा। इंस्टॉल करने के बाद आप अगर हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उस पर क्लिक करते हैं तो ये आपको ले जाएगा telegram channel पे, और वहाँ पे बिल्कुल नीचे एक पट्टी होगी जिस पे ज्वाइन लिखा होगा, तो आपको जस्ट ज्वाइन लिखना ज्वाइन पे क्लिक करना है और वहाँ पर आप ऐड हो जाएंगे हमारे चैनल से, और वहाँ से आप पीडीएफ ले सकते हैं हर उस मटेरियल की जो हमारे द्वारा प्रोवाइड की जा रही है। और अगर आप UPTET CTET की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, super TET, D triple S B, N V S, T G T, P G T, तो आपके उसके अंदर आपको उसके अंतर्गत Sanskrit, Hindi, English, maths, science जिसकी भी आपको पीडीएफ चाहिए होगी you UPTET और सी टी CTET के अंतर्गत, तो वो सारी पीडीएफ पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो चलिए अब बात करते हैं आज के टॉपिक पे। तो आज का टॉपिक है हमारा bacteria, और bacteria के अंतर्गत आज हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंस के बारे में। तो चलिए, जिन स्टूडेंट्स ने सबसे पहले ये वीडियो नहीं देखा था पार्ट वन और पार्ट टू, उनके लिए बस छोटा सा रिकैप, जस्ट रिविजन, और जिन्होंने ये वीडियो ऑलरेडी देखी हुई है पार्ट वन और पार्ट टू, उनके लिए रिवीजन हो जाएगी। तो चलिए थोड़ा सा एक रिकैप करते हैं, उसके बाद हम अपने टॉपिक पे आएंगे। तो साइज़ ऑफ अ bacteria के बारे में हमने बात करी थी। तो अगर पिछले वीडियो में थोड़ा सा मतलब आ, इसे क्या कहते हैं, मिस्टेक ऑफ अ टंग, हमने ये कहा था कि bacteria का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, और बाद में ये चीज़ें जब बाद में खुद आप ये चीज़ें देखते हैं तो थोड़ा सा ऑकवर्ड लगता है। तो बात यह है गाइस कि जो bacteria होता है उसका साइज़ वायरसेस से जनरली बड़ा होता है, लेकिन कुछ ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जिनका साइज़ वायरसेस से भी कम होता है, जैसे कि पी पी एल ओ यानी कि माइकोप्लाज्मा bacteria.
तो जनरली जो एवरेज डायमीटर होता है एक स्फेरिकल bacteria का वो होता है zero point five to two point zero micron metre के बीच में, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ है जो ध्यान में रखनी है कि जो रॉड शेप्ड bacteria होते हैं इनकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा होती है as compare to their width या डायमीटर। तो रॉड शेप्ड bacteria bacteria की length one to ten micron metre देखी जा सकती है और डायमीटर इसका zero point twenty five to one point zero micron metre देखी जा सकती है। और जो भी इंपॉर्टेंट बैक्टीरियाज है जिनका साइज़ आपके एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट है, हमने वहाँ पे ये सारे बैक्टीरियाज को यहाँ पे लिस्ट किया है और आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट हमने बात करी थी, हमने कंपेयर किया था bacteria का साइज़, ठीक है, bacteria का size as compare to other organisms. तो यहाँ पे bacteria है, ठीक है, और इस bacteria का साइज़ हमने अदर जो चीज़ें थी, ठीक है, ऑर्गेनिजम्स थे, सब्सटेंसेस थे, उसके साथ हमने कंपेयर करा और यहाँ पे हमने पाया कि जो bacteria का साइज़ है वो इन बिटवीन है, यानी जो मतलब प्लांट सेल है या फिर फ्रॉग का एग है और एटम है, इन दोनों के बीच का बिल्कुल बीच में ही इसका साइज़ है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। फिर हमने बात की थी स्ट्रक्चर के बारे में और स्ट्रक्चर के अंतर्गत हमने सरफेस स्ट्रक्चर्स के बारे में डिस्कस किया था, जहाँ पे जो स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल जो पार्ट्स थे, स्ट्रक्चरल पार्ट्स, उसके बारे में डिस्कशन किया था, फ्लैजेला, पिलाई और कैप्सूल्स के बारे में। फिर हमने bacteria का स्ट्रक्चर देखा था जिसके अंतर्गत हमने बेसल बॉडी जो कि फ्लैजेला के नीचे होती है और ये प्रोटीनस सब्सटेंस क्या आ, को लिए हुए होती है और यही आगे चल के फ्लैजेला को जन्म देती है। फ्लैजेला मूवमेंट में हेल्प करता है किसी भी bacteria को। अच्छा, तो पिलाई का फंक्शन क्या होता है? इसका भी फंक्शन होता है थोड़ा सा मूवमेंट प्रोवाइड करना, पर बेसिकली इसका फंक्शन होता है अटैच होना हो जाना होस्ट बॉडी के साथ में, ठीक है। फिर हमने बात करी थी डी एन ए, जो जेनेटिक मटेरियल होता है किसी भी bacteria के अंदर वो होता है डी एन ए, ठीक है, और ये कॉइल्ड शेप में होता है। हमने सेल वॉल के बारे में भी बात करी थी, तो सेल वॉल में क्या क्या कंपोनेंट पाए जाते हैं जो आपके एग्जामिनेशन के अंतर्गत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी हमने बात करी थी। आगे चल के उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। और हमने बात करी थी वो infolding of a plasma membrane. ये इनफोल्डिंग तब होती है जब सेल कोई भी फॉरेन पार्टिकल को एनगल्फ कर लेती है, तब ये इनफोल्डिंग देखी जा सकती है। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम से पूछा जा सकता है कि सेल के अंदर इनफोल्डिंग कब देखी जाती है। फिर हमने बात की थी साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन की, तो ये वो बॉडीज़ होती हैं जो कि सेल के अंदर रेजिस्ट रेसिड्यू के रेसिडुअल बॉडी की तरह काम करती हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो सभी जो ऑर्गेनिजम्स हैं वेदर they are living और sorry whether they are animal cell और प्लांट सेल, सभी के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन ज़रूर पाई जाती है। चलिए फिर हमने बात करी थी important chemical components of surface structures. तो सरफेस स्ट्रक्चर्स के अंदर यानी कि जो सेल वॉल है उसके अंदर इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स क्या क्या पाए जाते हैं, तो उसके अंतर्गत हमने बात करा था पेप्टाइडोग्लाइकन्स के बारे में, जो कि सेल वॉल का एक यूनिट यूनिक कंपोनेंट होता है, पर बेसिकली आपको देखने को मिलेगा यूकैरियोटिक सेल प्रोकैरियोटिक सेल्स में लेकिन कभी कभी ये यूकैरियोटिक सेल में भी देखा जा सकता है, ठीक है। और फिर हमने बात करी थी टिकोइक एसिड और लिपोपॉलीसेकेराइड्स के बात बारे में। टिकोइक एसिड जो कि एक फोस्फेट पॉलीमर है, ठीक है, इसके ऊपर स्ट्रॉन्ग नेगेटिव चार्ज होता है और यही negative charge gram positive bacteria के अंदर जो पेप्टाइडोग्लाइकन है उनके साथ में एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है और इसी वजह से bacteria की जो आउटर लेयर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है and that is why bacteria can stay everywhere in extreme temperatures too, ठीक है। नेक्स्ट हमने बात की थी कि सेल वॉल के अंदर लिपोपॉलीसेकेराइड्स पाए जाते हैं और इनका जो फंक्शन होता है बेसिकली ग्राम नेगेटिव bacteria के आउटर मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं और ये एंडोटॉक्सिन्स की तरह काम करते हैं, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होते हैं और ये क्या, इनका जो फंक्शन होता है वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना होता है आउटर सेल को, ठीक है। तो लिपो लिपोपॉलीसेकेराइड्स कब बनते हैं? जब एक पॉलीसेकेराइड मॉलिक्यूल और लिपिड, लिपिड मीन्स फैट, तो दोनों जब कंबाइन होते हैं तो एक कंपोनेंट बनाते हैं जो कि लिपोपॉलीसेकेराइड कहा जाता है। और ये जो लिपो लिपोपॉलीसेकेराइड है ये सेरोलॉजिक स्पेसिफिसिटी शो करता है। सेरोलॉजिकल स्पेसिफिसिटी मीन्स कि कोई भी सेल किसी सेल के साथ में यूँ ही इनगल्फ, कोई भी सेल किसी भी अदर पार्टिकल को इनगल्फ नहीं करता, उसके पास एक स्पेसिफिसिटी होती है कि कहाँ पे उसे अटैच होना है, ठीक है। फिर हमने bacteria के स्ट्रक्चर्स के बारे में थोड़ा सा जो जनरल सा स्ट्रक्चर है जो सभी bacteria के अंदर पाया जाता है, यानी कि ribosomes, food granules, pili, mesosomes, plasma membrane, cell wall, capsule, flagella, nucleoid, plasmid और साइटोप्लाज्म, इन सब के बारे में बात की थी। फाइनली हमने डिस्कस किया था bacteria और bacteria के कितने क्लासिफिकेशंस होते हैं। तो bacteria are classified into four, ठीक है, on the basis of staining property, ठीक है, sorry on the basis of their shape. तो पहला है बेसिलस यानी कि रॉड शेप्ड, दूसरा है स्पाइरेला यानी कि स्पाइरल शेप्ड, तीसरा है कॉकस या कॉकी जिसे कहा जाता है, ये स्फेरिकल शेप्ड होते हैं। नेक्स्ट है विब्रियो यानी कि कॉमा शेप्ड, और बेसिलस का एग्जाम्पल है एस्चेरिचिया कोलाई जो कि ह्यूमन बीइंग्स की लार्ज इंटेस्टाइन में स्टे करते हैं। यहाँ पर ये सिम्बियोसिस के थ्रू रहते हैं और बेनिफिशियल होते हैं हमारे इंटेस्टाइन के लिए क्योंकि वहाँ पर ये विटामिन डी के प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। और इसके बदले में इन्हें इनका जो जिन जो जिस मटेरियल पे फीड करते हैं वो उन्हें वहाँ मिलता है। नेक्स्ट है स्पाइरेला, तो स्पाइरेला का जो एग्जाम्पल है वो है स्पाइरेलम वोल्यूटेंस। और नेक्स्ट है कॉकस, तो कॉकस का एग्जाम्पल है स्ट्रेप्टोकॉकस न्यूमोने। नेक्स्ट है विब्रियो, तो विब्रियो का जो एग्जाम्पल है वो है विब्रियो कॉलरा जो कि एक एजेंट होता है कॉलरा कॉजिंग bacteria, ठीक है।
ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये अलग अलग प्रकार के बैक्टीरियाज हैं। जो स्फेरिकल जो स्फेरिकल शेप्ड है उन्हें हम कॉकी कहते हैं, जो रॉड शेप्ड है उन्हें बेसिलाई या बेसिलस कहा जाता है, जो स्पाइरल शेप्ड है उन्हें स्पाइरेला कहा जाता है, ठीक है। फिर on the basis of staining property bacterias are divided into two heads. पहला है ग्राम पॉजिटिव bacteria और दूसरा है ग्राम नेगेटिव bacteria. ये क्या होते हैं, चलिए थोड़ा सा रिकैप करते हैं। तो ये छोटा सा है जो आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि जो स्टेन हो जाती है जिन भी bacteria की सेल वॉल वो ग्राम पॉजिटिव हो गए, जो नहीं स्टेन होती है वो ग्राम नेगेटिव। पर यहाँ पे एक एक्सेप्शन है गाइस, सेफ्रेनिन जो कि बहुत ही जो बहुत ही इजीली अवेलेबल स्टेनिंग एजेंट होता है। जनरली आपने पिंक कलर का देखा होगा और ब्लू कलर का, सेफ्रेनिन ब्लू और सेफ्रेनिन पिंक, जो आपके लैब में बॉटनी के या फिर जूलॉजी में काम आता था। तो ये bacteria ग्राम नेगेटिव उसके द्वारा स्टेन हो जाते हैं, अदरवाइज किसी भी डाई के द्वारा नहीं होते, ठीक। पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर है वो थिक होती है मल्टी लेयर ग्राम पॉजिटिव में, जबकि ग्राम नेगेटिव में थिन होती है। ग्राम पॉजिटिव प्राइमरीली एंडोटॉक्सिन्स होते लिए होते हैं और gram negative endo sorry gram positive exotoxins द्वारा लिए होते हैं और प्राइमरीली uh, जो नेगेटिव ग्राम नेगेटिव bacteria उनके अंदर एंडोटॉक्सिन्स पाए जाते हैं। Gram positive bacteria high resistant होते हैं ड्राइंग के लिए और जो ग्राम नेगेटिव bacteria हैं वो लो रेजिस्टेंट होते हैं डाई को लेकर ड्राइंग को लेकर के, यानी कि ग्राम नेगेटिव bacteria जल्दी से ड्राई हो जाते हैं और जबकि ग्राम पॉजिटिव नहीं हो पाता। आउटर लेयर देखी जाए ग्राम पॉजिटिव bacteria की तो इसमें एब्सेंट होती है, यानी कि सेल वॉल या फिर ऐसी कोई लेयर नहीं पाई जाती, जबकि ग्राम नेगेटिव bacteria में पाई जाती है, ठीक। नेक्स्ट है लिपिड और लिपोप्रोटीन कंटेंट। तो जो लो कंटेंट होता है लिपोप्रोटीन का वो है ग्राम पॉजिटिव में और हाई कंटेंट देखा जाता है ग्राम नेगेटिव bacteria में। नेक्स्ट नेक्स्ट है लिपोडाइसेकेराइड्स यानी एल पी एस कंटेंट, तो वर्चुअली नन होता है, जबकि ग्राम नेगेटिव में ये हाई पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ है ये चार्ट और इसके थ्रू आप एक टेबल है जिसके थ्रू आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव bacteria को। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जो जो आपको रिवाइज़ करने में हेल्प करेगा, क्योंकि यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस हैं जिनकी पूरी आशंका आपके एग्जाम्स में आने की, ठीक है। ग्राम पॉजिटिव स्टेनिंग के बेसिस पे क्या होता है हमने पढ़ा, ठीक है। अब पर्पल कलर के अपीयर हो जाते हैं ग्राम पॉजिटिव, जबकि ग्राम नेगेटिव है वो कि पिंक कलर के हो जाते हैं, ठीक। नेक्स्ट है पेरीप्लाज्मिक जो स्पेस है वो प्रेजेंट होती है ग्राम नेगेटिव bacteria के केस में और ग्राम पॉजिटिव के केस में ये एब्सेंट होती है, ठीक है। जो सेल वॉल होती है सेल वॉल होती है वो दो से बीस से अस्सी नैनोमीटर देखी जाती है, लेकिन यहाँ पे कैप्सिड एब्सेंट होता है, यानी आउटर जो लेयर है कैप्सूल वो एब्सेंट होता है, लेकिन ग्राम नेगेटिव bacteria में प्रेजेंट होता है, लेकिन यह सेल वॉल पतली होती है, यानी पाँच से दस नैनोमीटर के बीच में।
नेक्स्ट है सेल वॉल जो होती है ग्राम नेगेटिव bacteria की वो स्मूथ होती है। क्यों स्मूथ होती है गाइस, यहाँ पे लॉजिक भी आपको यूज़ करना है। इसलिए स्मूथ होती है क्योंकि इसकी आउटर लेयर में थिन हेयर लाइक प्रोजेक्शंस नहीं पाए जाते, क्योंकि इसके पास कैप्सिड नहीं होता या कैप्सूल नहीं पाया जाता, आउटर कवरिंग। जबकि ग्राम नेगेटिव bacteria में वेवी होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखा जाए तो एग्जाम्पल्स में आप यहाँ पे देख सकते हैं कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट बात करी थी हमने बैक्टीरियल रिप्रोडक्शन की, और उसके अंतर्गत रिप्रोडक्शन कहिए लाइफ साइकिल कहिए आप इसको। तो रिप्रोडक्शन जो होता है वो बाइनरी फिशन के द्वारा होता है। पहले न्यूक्लियर डिफ्रेंशिएट होते हैं दो पार्ट्स में, लेकिन अटैच्ड होते हैं पहली पहली स्टेज में। सेकेंड स्टेज में जो न्यूक्लियर जो न्यूक्लियोइड्स होते हैं वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं, लेकिन सेल अभी डिवाइड नहीं होती। आगे चल के सेल बाइफिड हो जाती है, यानी कि बाइफिड यानी कि दो स्ट्रक्चर्स एक ही सेल के अंदर कुछ ऐसा कर्व टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है, बाइफिड। नेक्स्ट है नेक्स्ट स्टेज में यानी कि स्टेज फोर में जो न्यूक्लियोइड है वो पूरे तरीके से सेपरेट हो जाते हैं, सेल वॉल भी सेपरेट हो जाती है, लेकिन फिर भी सेल वॉल यहाँ पे अटैच रहती है। लास्ट स्टेज में यानी कि फिफ्थ स्टेज में जो बैक्टीरियाज होते हैं वो टोटली डिफरेंशिएट हो जाते हैं और न्यूक्लियर मटेरियल भी। तो यहाँ पे bacteria एक से दो में कन्वर्ट हो जाता है and this is this is called binary fission in case of bacteria, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं हमारे आज के सेक्शन पे जो आज हमें पढ़ना था टॉपिक। काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया रिवीजन करते, लेकिन गाइज ये रिवीजन आपके लिए आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा at the time of examination, ठीक है। अब आप इसे तीन महीने बाद भी इन सब चीज़ों को जब देखेंगे तो आपको याद रहेगा, क्योंकि आपने इसे बार बार रिवाइज़ किया है, ठीक है। और साइकोलॉजी भी यही कहती है कि अगर जो चीज़ आप दो तीन बार रिवाइज़ करते हैं वही चीज़ आपके लिए परमानेंट रहती है, और जो चीज़ आप एक बार देख कर चाहे कितनी भी अच्छे से आप याद करें उसे अगर देख बार देख कर छोड़ देते हैं तो फिर वो आपके लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है उसे रिकॉल करना, ठीक है। तो चलिए आज के टॉपिक पे आते हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ bacteria. तो सबसे पहले बात करेंगे हार्मफुल इफेक्ट ऑफ bacteria के बारे में। तो there are bacteria that can cause a multiple of illness. कई सारे ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो हार्मफुल डिजीज़ क्रिएट करते हैं and they are responsible for many of the infectious disease like pneumonia, tuberculosis, diphtheria, syphilis, tooth decay. और ये जो बीमारियां हैं सारी बैक्टीरियल डिजीज़ हैं और इन्हें आपको याद रखना है। आपके एग्जाम्स में ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं कि कौन सी ऐसी डिजीज़ है जो bacteria द्वारा होती है और कौन सी ऐसी है जो नहीं। तो गाइस bacteria और वायरसेस के ऊपर यानी जितने भी आपके सेक्शंस हैं कुल जब हम पांच टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे तो इस पे बेस्ड हम क्वेश्चन आंसर की डिस्कशन करेंगे जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी TGT science के लिए, ठीक है, बेसिकली बायो के लिए।
तो जो नेक्स्ट सेक्शन है उसमें हम देखेंगे precaution is much more effective. जब भी आप किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से इफेक्ट हो अफेक्टेड हो जाते हैं, इससे पहले आपको प्रिकॉशंस ज़रूर लेने चाहिए, जिसमें कि सबसे पहले आपको ध्यान देना है स्टरलाइजिंग स्टरलाइजिंग करना है किसी भी ऐसी चीज़ का जो जो आपको यूज़ करनी है, ठीक है। जो डिसइनफेक्टिंग एक्सपोज्ड सरफेसेस होती हैं उन या इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, टूल्स होते हैं या यूटिलिटीज़, कोई भी सामान होता है जैसे कि बर्तन है आपके, ठीक है, या कोई भी सरफेसेस है, या जब आप एक्सपेरिमेंट करने जाते हैं तो that time आपको ध्यान रखना है कि वो चीज़ें कम्प्लीटली स्टरलाइज होनी चाहिए। नेक्स्ट है जो मेथड्स हैं जिनके द्वारा आप डिसइनफेक्ट कर सकते हैं, स्टरलाइज कर सकते हैं, वो है एप्लीकेशन ऑफ हीट। किसी भी चीज़ को गर्म करने से bacteria मर जाते हैं, पर कुछ ऐसे bacteria जो हैं जो हीट रेजिस्टेंट होते हैं, तो एक्सेप्शन जो है वो हर चीज़ में होती है, ठीक है। डिसइनफेक्टेंट यूज़ कर सकते हैं, सैनिटाइज़र सैनिटाइज़र यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, यूवी रेडिएशंस यूज़ कर सकते हैं जिससे bacteria मर जाते हैं। पैस्चराइजेशन यूज़ कर सकते हैं, यानी कि heating at low temperature for a long time, about sixty या थर्टी मिनट, ठीक है। बॉइलिंग बॉइलिंग से भी कई सारे bacteria है जो मर जाते हैं, ठीक है। ये एक चार्ट है, ये एक टेबल है जिसके थ्रू आप ये समझ सकते हैं कि what are the harmful and beneficial effects of bacteria. तो चलिए बात करते हैं लैक्टोबैसिलस bacteria. तो सबसे पहले हम बात करेंगे बेनिफिशियल इफेक्ट्स के बारे में। तो लैक्टोबैसिलस bacteria जो कि मिल्क को योगर्ट यानी कि दही में यानी कि चीज़ में कन्वर्ट कर देते हैं। <clears throat> तो ये है पॉजिटिव या बेनिफिशियल इफेक्ट bacteria का। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंटीबायोटिक्स की। तो antibiotics in some micro organisms, ये जो एंटीबायोटिक्स है ये bacteria के द्वारा ही बनाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है bacteria in the colon help for production of vitamin D. तो ऐसा bacteria जो हमारी कोलोन यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन में स्टे करता है वो है ई कोलाई। हमने अभी बात की थी, कई बारी ये सब हमने डिस्कस किया था कि इनका जो फंक्शन होता है वो होता है production of vitamin D. Next है G M Os are used to make insulin and other useful components, यानी जो जी एम ओज हैं वो इंसुलिन बनाने में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट है bacteria are active in the carbon and nitrogen cycle. Bacteria like Azotobacter होता है, ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम bacteria होता है, ठीक है, ऐसे कई सारे bacteria होते हैं जो नाइट्रोजन साइकिल में हेल्प करते हैं। जब दालों की जो गांठ होती हैं, जो जड़ें होती हैं, उनकी गांठों में जब नाइट्रोजन फिक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है तो ये जो bacteria होते हैं, ठीक है, ये हेल्प करते हैं दालों के अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन में, ठीक है। चलिए अब हार्मफुल इफेक्ट की बात करते हैं। तो हार्मफुल इफेक्ट में हमने अभी देखा पैथोजेनिक bacteria जो कि कई सारी बीमारियां कॉज करते हैं, ठीक है। प्लांट्स में भी कई सारे ऐसे bacteria हैं जो डिजीज़ कॉज करते हैं। कुछ ऐसे हैं जो फूड को स्पॉइल करते हैं, कुछ ऐसे bacteria हैं जो टूथ डिके में सबसे बड़े रोल प्ले करते हैं टूथ डिके में, ठीक।
चलिए लास्ट है, आ, कुछ और इम्पोर्टेंट जो है एस्पेक्ट देख लेते हैं। तो creating products such as ethanol on enzymes. तो यहाँ जो पॉजिटिव इफेक्ट है या जो आप कह सकते हैं पॉजिटिव रोल है, एक बेनिफिशियल रोल है bacteria का, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो creating products like ethanol and enzymes, जो शराब बनाना होता है, ठीक है, और इथेनॉल होता है और एंजाइम्स जो बनाई जाती हैं वो bacteria के प्रेजेंस में ही बनाई जाती है और ईस्ट के प्रेजेंस में बनाई जाती है। नेक्स्ट है making drugs such as antibiotics and vaccines. Vaccines और एंटीबायोटिक्स वायरसेस से भी बनाई जाती है, bacteria से भी बनाई जाती है। तो यहाँ पे भी एक पॉजिटिव रोल देखा जाएगा bacteria का। नेक्स्ट है making biogas such as methane. जो बायोगैस होती है जो कि गोबर गैस के नाम से जानी जाती है, उसे बनाने के लिए मीथेन, जो मीथेन होती है गैस, बायोगैस, उसे बनाने के लिए भी bacteria मेजर रोल प्ले करते हैं। ठीक। क्लीनिंग अप ऑयल स्पिल्स और टॉक्सिक वेस्टेज। जो ऑयल स्पिल्स, आपने एक टर्म सुना होगा, ऑयल स्पिल्स होता क्या है गाइस, तो चलिए बात करते हैं। ऑयल स्पिल्स मीन्स होता है, आपने देखा होगा कई सारी ऐसी बड़ी जहाज़ें होती हैं जो अपने ऊपर तेल को कैरी करती हैं, पेट्रोलियम या फिर कोई अदर ऐसा जो ऑयल होता है वो। तो कभी ऐसा क्या होता है कि एक्सीडेंटली ये जो शिप्स हैं ये ये कभी कभी जहाज़ें जो है वो डूब जाती हैं और डूबने के कारण ये जो तेल होता है वो पूरे सरफेस पे, क्योंकि तेल हल्का जो होता है पानी से ना, तो वो ऊपर उठ जाता है और पूरी सरफेस पे फैल जाता है तेल का पतला सा लेयर। अब इसका हार्मफुल इफेक्ट क्या होता है? हार्मफुल इफेक्ट ये होता है कि जितने भी पक्षी होते हैं या फिशेज़ होती हैं जो इन्हें खाती हैं वो मर जाती हैं। और कई सारे ऐसे पक्षी हैं जिन जिनकी आ, जिनके पंखों के अंदर ये ऑयल स्पिल्स चिपक जाते हैं। और आपको पता होगा कि जब तेल पुराना होता है तो स्टिकी और थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, ठीक है। तो पानी जैसे जैसे लहरें आती हैं तो पानी के साथ बहते बहते ये जो तेल है वो किनारों पे आ जाता है और जो पक्षी या जानवर इसे पीने के लिए आते हैं पानी, वो इसे भी एनगल्फ कर लेते हैं और उसके बाद वो एक बीमारी फैला देते हैं या फिर कई सारे जानवर मर भी जाते हैं, ठीक है। जो मैराइन एनिमल्स हैं, जो मैराइन ऑर्गेनिजम्स हैं, वो इसे तेल वाले पानी को पीकर मर भी जाते हैं और पक्षी जो है वो अपनी उड़ने की क्षमता खो देते हैं। तो काफ़ी बुरा इफेक्ट होता है इन ऑयल स्पिल्स का, ठीक। तो इन्हीं ऑयल स्पिल्स को क्लीन करने के लिए जो bacteria हैं, bacteria को आ, समुद्र के किनारे छोड़ा जाता है, जिन ऑयल्स को आ, जो bacteria जिन ऑयल्स को खा जाते हैं और टॉक्सिक वेस्टेज, जैसे कि कुछ लोग नहीं आ, जाते हैं बीचेस पे तो कुछ खाते हैं तो वो फेंक देते हैं वहाँ पे, तो वो चीज़ टॉक्सिक वेस्ट का काम, टॉक्सिक वेस्ट की तरह वहाँ पे सेटल हो जाता है। तो bacteria हेल्प करता है इन्हीं टॉक्सिक वेस्टेज को हटाने के लिए। नेक्स्ट है किलिंग प्लांट पेस्ट। तो आपको पता होगा कि कई सारे ऐसे bacteria हैं जो कि दवाइयों का काम करते हैं, ठीक है। और यही जो हार्मफुल bacteria हैं हमारे लिए बेनिफिशियल हैं क्योंकि हम इन्हें पेस्ट को किल करने के लिए यूज़ होते हैं, लेकिन यूज़ करते हैं। लेकिन कई सारे ऐसे bacteria हैं जो जिनका छिड़काव अगर पौधे पे कर दिया जाए तो पेस्ट इन्हें खाते हैं तो मर जाते हैं।
लास्ट है transferring normal genes to human cells in gene therapy. जब जीन थेरेपी होती है, जब भी कोई जो नॉर्मल जीन है वो किसी इन्फेक्टेड पर्सन की जीन में ट्रांसफ़र करी जाती है, तो यही bacteria जीन थेरेपी में हेल्प करते हैं। तो काफ़ी अच्छा रोल है यहाँ bacteria का। तो गाइस अच्छा और बुरा तो ऑलमोस्ट आपको हर जगह देखने को मिलेगा और यहाँ bacteria के केसेस में भी आपने अच्छा और बुरा देखा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो और I hope आपने इंजॉय करा होगा इस वीडियो को। और कोई ऐसा डाउट है जो आपको यहाँ पे इनाप्रो जो कोई कंटेंट ऐसा है जो आपको इनअप्रोप्रिएट लगता है या डाउटफुल लगता है, तो आप प्लीज़ मर्यादापूर्वक कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक। और कोई ऐसी चीज़ है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं या कोई ऐसा टॉपिक है जिस पे आप वीडियो चाहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और हाँ, वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है गाइस ये सारी वीडियोस बनाने में, पीपीटीज़ तैयार करने में। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं कुछ और कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ के के साथ में। Bye bye.